So hey guys, I am AkashKRavi और आज के इस Video के अंदर हम लोग यहाँ पर Layer Mixer Node को बहुत ही डिटेल में कवर करने वाले हैं। ये हमारे Color Page के सीरियल नोड से कैसे डिफरेंट है और इसका यहाँ पर क्या यूज है, इसी को हम यहाँ पर बहुत ही डिटेल में कवर करने वाले हैं। So let's get started. So for this मेरे पास यहाँ पर एक फुटेज है जो कि मैं इस तरह से यहाँ पर बैठा हुआ हूँ और मेरे पीछे यहाँ पर एक स्काई है जो कि कुछ इस तरह से है, ठीक है, लाइक लाइट ब्लू है और यहाँ पर ये डे लाइट है, इसीलिए यहाँ पर ये ज़्यादा ब्लू नहीं दिख रहा है हमारा स्काई। और ये यहाँ पर एक लॉग फुटेज था जिसे मैंने यहाँ पर रेक 709 में यहाँ पर कन्वर्ट किया हुआ है इस तरह से, ठीक है। And talking about the layer mixer tools, यहाँ पर हमारे पास ये जो नॉर्मल नोड्स होते हैं उसे हम यहाँ पर बोलते हैं सीरियल नोड्स, जिसे मैंने यहाँ पर बहुत ही डिटेल में समझाया हुआ है हमारे कुछ प्रीवियस वीडियोज में, ठीक है। और मैंने आपको इस Color Page के नोड्स के सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझाए हुए हैं। And for a quick recap मैं इसे फिर से यहाँ पर समझा देता हूँ कि यहाँ पर ये जो सीरियल नोड है वो यहाँ पर एक नॉर्मल नोड है और नॉर्मली मैंने बताया हुआ है कि हमारा नोड्स यहाँ पर अपने प्रीवियस नोड से यहाँ पर अपना इनपुट लेता है, ठीक है। लाइक मेरे पास यहाँ पर अगर दो नोड है तो मेरा पहला जो नोड यहाँ पर है वो अपना यहाँ पर इनपुट इस सोर्स से यहाँ पर ले रहा है। इस सोर्स यानी कि ये यहाँ पर कैसा था, main video, main source video, तो यहाँ पर ये ऐसा था, ठीक है। सो मैंने इसमें यहाँ पर एक नोड ऐड किया और इसे यहाँ पर एक लॉग से यहाँ पर कुछ एडजस्टमेंट करके इसे रेक 709 या फिर एक नॉर्मल Video में यहाँ पर कन्वर्ट किया। एंड अब जो कि यहाँ पर ये कन्वर्ट हो गया है इस Video में, तो यहाँ पर अगर हम एक और नोड ऐड करते हैं, इन दिस केस मैंने यहाँ पर ये नोड ऐड किया है, तो यहाँ पर ये भी एक यहाँ पर सीरियल नोड है जो कि आपको पता है। सो अभी यहाँ पर ये जो नोड है वो यहाँ पर अपना जो इनपुट है इस नोड से यहाँ पर ले रहा है। ये नोड यहाँ पर इतना ही जान रहा है कि यहाँ पर ये जो Video है वो यहाँ पर इसी तरह का है और अब जाके यहाँ पर कुछ एडजस्टमेंट्स होगा। तो अगर मैं यहाँ पर मान लूं कि मैं इसे यहाँ पर ब्लैक एंड व्हाइट कर दूं इस तरह से, लाइक जीरो सैचुरेशन, और अगर मैं जाकर यहाँ पर एक और नोड ऐड करूं तो यहाँ पर ये जो थर्ड नोड है वो यहाँ पर अपना इनपुट अपने प्रीवियस नोड यानी कि सेकंड नोड से रिसीव करेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये जो थर्ड नोड है वो यहाँ पर इतना ही जान रहा है कि यहाँ पर इस स्टेट में Video ऐसा ही है और अब जाके यहाँ पर कुछ काम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेकेंड नोड तक हमने यहाँ पर इसे ब्लैक एंड व्हाइट कर दिया और इसका पूरा कलर डिटेल हमने गायब कर दिया। तो अब यहाँ पर इस नोड 3 में इतना ही यहाँ पर इंफॉर्मेशन है जहां से हम इसे एडिट कर सकते हैं। तो अगर मैं जाऊं यहाँ पर सैचुरेशन में तो यहाँ पर ऑलरेडी ये 50 है, बट यहाँ पर ये ब्लैक एंड व्हाइट है एंड मैं जितना भी इसे यहाँ पर इंक्रीज करूँ तो यहाँ पर हमारा कलर नहीं आएगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर है कि यहाँ पर जो भी नोड्स होते हैं वो यहाँ पर अपना इनपुट अपने प्रीवियस आउटपुट से लेते हैं, ठीक है। So in this case node 3 का जो यहाँ पर इनपुट है वो यहाँ पर ये सेकेंड नोड है, इसलिए अब हम यहाँ पर कलर ब्रिंग बैक नहीं कर सकते हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पर हम जाके कुछ और एडजस्टमेंट कर सकते हैं इस तरह से, बट यहाँ पर वो कलर नहीं आएगा जो कि यहाँ पर रियल में था, ठीक है। सो इसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर सेकेंड नोड में जाना पड़ेगा जहाँ पर इसका हमने सैचुरेशन डाउन किया था एंड वापस इसका सैचुरेशन ब्रिंग बैक करना पड़ेगा लाइक 50। तो अब यहाँ पर ये आ गया है एंड अब हम चाहे तो यहाँ पर नोड 3 में जाकर इससे एडजस्ट कर सकते हैं, इसका लाइटिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर ये सैचुरेशन एज इट इज़ रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा यहाँ पर सीरियल नोड्स काम करता है और ये जो नोड्स हैं वन बाय वन, इसे ही हम यहाँ पर बोलते हैं सीरियल नोड, जो कि यहाँ पर ऑल्ट एस से यहाँ पर ऐड होते हैं एंड ये यहाँ पर सीरियल में चल रहे होते हैं, लाइक वन टू थ्री फोर, ये यहाँ पर सीरियल नोड है। And talking about the layer mixer node, ये यहाँ पर ऑल्ट प्लस एल से यहाँ पर ऐड होते हैं लाइक दिस। ये यहाँ पर एक लेयर मिक्सर नोड बन गया है, ठीक है। एंड अभी ये जो दोनों नोड है वो यहाँ पर एक लेयर मिक्सर नोड है जो यहाँ पर इस तरह से है। एक्चुअल में लेयर मिक्सर नोड जो है वो यहाँ पर ये है एंड ये यहाँ पर इन दोनों नोड्स को यहाँ पर मिक्स करके बनता है, इसीलिए यहाँ पर ये लेयर मिक्सर नोड कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो दो लेयर है वो यहाँ पर लेयर्स हो गए, यानी कि नोड्स हो गए, और ये यहाँ पर इस तरह से मिल रहे हैं और यहाँ पर एक लेयर मिक्सर नोड यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। एंड इन दिस केस यहाँ पर ये जो दोनों नोड्स हैं वो अपने इनपुट कहाँ से ले रहे हैं, अपने सोर्स से ले रहे हैं, ठीक है। तो या तो अपने ये इनपुट सोर्स से लेंगे, यानी कि डायरेक्टली लॉग फुटेज से लेंगे जो कि हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया होगा, या फिर हो सकता है कि ये जो इनपुट है वो अपने ये फर्स्ट नोड से या फिर किसी बिफोर वाले नोड से ले। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, ऑल्ट एस करूंगा तो यहाँ पर एक सीरियल नोड ऐड होगा और यहाँ पर राइट क्लिक करूंगा और यहाँ से एक नोड ऐड करूंगा, लेयर मिक्सर नोड, ठीक है। ऐड लेयर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये एक लेयर मिक्सर नोड ऐड हो रहा है। तो अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, वही यहाँ पर लेयर मिक्सर ऐड हुआ है, पर यहाँ पर ये जो अपना इनपुट है वो अपने फर्स्ट नोड से यानी कि अपने बिफोर वाले नोड से यहाँ पर ले रहा है, जो कि हमने सीखा हुआ है कॉन्सेप्ट में, ठीक है। So again in this case यहाँ पर ये जो दोनों नोड हैं या फिर लेयर है वो यहाँ पर मिक्स होके यहाँ पर एक लेयर मिक्सर नोड बना रहे हैं, जिसे हम यहाँ पर बोलते हैं layer mixer node. And always remember that कि यहाँ पर ये जो लेयर मिक्सर नोड है वो अपना यहाँ पर इनपुट इस नोड से ले रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पर ये नहीं रहता तो क्या होता, ये दोनों नोड यहाँ पर अपना इनपुट इस सोर्स से लेते हैं, यानी कि यहाँ पर इसके पीछे कोई नोड है ही नहीं, तो यहाँ पर एक किससे लेगा अपना इनपुट, ये सिंपली इस वीडियो से लेगा जो कि हमने यहाँ पर रखा हुआ है इस तरह से, जो कि यहाँ पर एक लॉग है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा यहाँ पर कॉन्सेप्ट काम करता है, आपको पता है ये चीज। So now let's see the difference between serial nodes and layer mixer node. तो मैं अभी के लिए इन दोनों को यहाँ पर डिलीट कर रहा हूँ और यहाँ पर मेरा एक नोड है, सीरियल नोड है। सो लेट्स से कि मुझे यहाँ पर ये जो स्काई है उसे यहाँ पर पिंक करना है या फिर किसी कलर में यहाँ पर शिफ्ट करना है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, नॉर्मली ऑल्ट एस करूंगा और यहाँ पर एक सीरियल नोड ऐड करूंगा और यहाँ पर जाऊंगा अपने पावर विंडोज में एंड ग्रेडियंट शिफ्ट एच या फिर यहाँ पर क्लिक करके हाईलाइट ऑन करेंगे और लेट्स सी कि यहाँ पर इसका इफेक्ट कहाँ पर पड़ेगा। इस जगह तक रखेंगे, मान लेते हैं यहाँ तक हमारा स्काई है इसलिए यहाँ पर इस जगह पर रख रहे हैं इसे। और यहाँ पर सिंपली जाकर ऑफसेट से यहाँ पर कोई कलर देंगे स्काई का, like this pink. Shift H करेंगे तो यहाँ पर ये हाइड हो जाएगा हमारा विंडोज़ और हम चाहें तो इसे यहाँ पर फर्दर एडजस्ट कर सकते हैं। तो यू कैन सी हमारा यहाँ पर स्काई है वो यहाँ पर पिंक हो चुका है, ठीक है। हम चाहे तो इसका यहाँ पर सैचुरेशन क्रैंक कर सकते हैं और इसे और भी ज़्यादा यहाँ पर पिंक कर सकते हैं। बट यहाँ पर एक डाउनफॉल है एंड ये डाउनफॉल है हमारा ये, You can see हमारा यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो इस स्काई को पिंक करने के चक्कर में यहाँ पर अफेक्टेड हो जा रहा है एंड यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट है वो भी यहाँ पर पिंक हो जा रहा है, जो कि हमें ये नहीं चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या यूज करते हैं, मास्किंग, राइट। तो लेट्स से कि हमने यहाँ पर पहले तो स्काई पिंक कर दिया, फिर हमें इस सब्जेक्ट को इसके बैकग्राउंड से अलग करना है, तो हम क्या करेंगे, एक और नोड ऐड करते हैं हम लोग, पता है हम लोग सबको, और फिर हम यहाँ जाकर क्या करते हैं, इसे सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। मान लेते हैं इस तरह से सिलेक्ट करते हैं इसे और शिफ्ट एच करेंगे हम यहाँ से, और अभी भी यहाँ पर ये पिंक है तो हमने इसे सिलेक्ट कर लिया है अपने कीयर से या फिर एच एस एल क्वालिफायर से। और अगर हम यहाँ पर जाएं और इसे यहाँ पर मान लेते हैं कितना भी कोशिश करें इसे वापस से ब्रिंग बैक करने का, तो मैं यहाँ पर ब्लू ऐड कर रहा हूँ अपने ऑफसेट में ताकि यहाँ पर ये पिंक से ब्लू की तरफ शिफ्ट हो जाए। और हमने यहाँ पर कुछ हद तक इसे ब्रिंग बैक कर दिया है, सो बिफोर एंड आफ्टर, ठीक है। सो इस नोड तक यहाँ पर ये पिंक था क्योंकि हमने यहाँ पर स्काई को पिंक किया था। अभी हमने नोड थ्री ऐड किया और यहाँ पर कीयर ऑप्शन का यूज करके यानी कि क्वालिफायर ऑप्शन का यूज करके अपने पिंक को हमने ऑफसेट में जाकर इस तरह से ब्लू ऐड करके यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है, इस तरह से। तो अब यहाँ पर कुछ हद तक ये पिंक यहाँ पर हट जा रहा है और हमारा सब्जेक्ट यहाँ पर इस तरह से दिख रहा है। बट यहाँ पर अभी भी ये उतना परफेक्ट नहीं है और यहाँ पर ये कभी भी इस तरह से करने पर उतना परफेक्ट नहीं हो सकता, ठीक है। सो लेट्स से अगर हमें वापस से अपने सेकेंड नोड में जाना रहे और अपने स्काई के कलर को यहाँ पर पिंक से कोई और कलर में चेंज करना रहे, लाइक येलो, ठीक है, या फिर रेड, लाइक दिस, तो यू कैन सी वापस से हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट अफेक्टेड हो गया है। हमारा यहाँ पर ये जो क्वालिफायर था यहाँ पर कोई काम का नहीं है यहाँ पर। क्यों? क्योंकि हमने इसे यहाँ पर क्या किया था, सिलेक्ट किया था और इसमें से यहाँ पर पिंक को हटाया था यहाँ पर ब्लू ऐड करके। बट अगर हमारा माइंड चेंज हो जाता है और हम अपने सेकेंड नोड में जाकर यहाँ पर स्काई का कलर कोई चेंज करते हैं तो वापस से वो नोड रीसेट हो जाता है। और यहाँ पर जो भी हमने किया होता है अपने इस बाद वाले नोड में जहाँ पर हमने इसे मास्क किया होता है वो यहाँ पर वापस से इस तरह से बिगड़ जाता है, ठीक है। सो इसके लिए अगर मैं आपसे पूछूं कि हमें क्या करना पड़ेगा, तो आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा कि हाँ, पहले सब्जेक्ट को यहाँ पर मास्क कर लो, यानी कि आ, अलग कर लो बैकग्राउंड से, और सब्जेक्ट को छोड़कर सारे में यहाँ पर ये जो इफेक्ट है पिंक या फिर येलो या फिर ब्लू, कोई भी कलर हमें डालना है तो वो डालो, ठीक है। बट यहाँ पर सब्जेक्ट रहना चाहिए ऊपर ताकि सब्जेक्ट पर कोई असर ना पड़े पिंक जो हमने स्काई किया है उसका, और जो भी पीछे है वो यहाँ पर पीछे ही रहे। तो ये चीज यहाँ पर सीरियल नोड में नहीं हो पा रही है। इसमें भी हमने क्या किया है, हमने पीछे रखा है अपने स्काई को इस तरह से और आगे रखा है यानी कि ऊपर रखा है अपने सब्जेक्ट को, बट फिर भी ये यहाँ पर नहीं हो पा रहा है क्योंकि जब भी अगर हमें इसे चेंज करना रहे इस पिंक स्काई को, तो यहाँ पर इसे हम चेंज करने जाते हैं तो यहाँ पर अगला जो हमारा नोड है यानी कि क्वालिफायर है वो यहाँ पर किसी दूसरे इफेक्ट को यहाँ पर शो करने लगता है क्योंकि हमने यहाँ पर अपना पहला इनपुट यहाँ पर चेंज कर दिया है। एंड इस क्वालिफायर नोड का चेंज होने का कारण यही है कि यहाँ पर अपना जो ये इनपुट है वो इस सेकेंड नोड से लेता है, ठीक है। एंड we know कि जब भी हम अपने सेकेंड नोड को यहाँ पर चेंज करेंगे तो इसका यहाँ पर ये जो इनपुट है, जहाँ से ये इनपुट ले रहा है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा और ये यहाँ पर कुछ अलग रिजल्ट देने लगेगा, ठीक है। Just like that black and white example जो कि मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। तो इसी तरह के यहाँ पर मास्किंग इफेक्ट को यहाँ पर क्रिएट करने के लिए हमें यहाँ पर लेयर मिक्सर का यूज करना पड़ता है, ताकि हम अपने सर्टन ऑब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट को यहाँ पर अलग कर पाए और यहाँ पर एक सेपरेट एडिटिंग कर पाए, ठीक है। तो मैं इन दोनों को अब यहाँ पर डिलीट कर रहा हूँ, मुझे ये नहीं चाहिए। और अगेन मैं यहाँ पर एक नोड ऐड कर रहा हूँ, ऑल्ट एस करके एक सीरियल नोड, और यहाँ पर अब राइट क्लिक करूंगा और यहाँ से add node and add layer, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमारा ये लेयर नोड एक्टिवेट हो जाएगा एंड ये दोनों ही लेयर अपने जो इनपुट है वो इस नोड से ले रहे हैं, मतलब ये जान रहे हैं कि अभी ये जो इमेज है वो यहाँ पर इसी तरह से है, ठीक है। और ये यहाँ पर मिक्स होकर एक लेयर मिक्सर नोड यहाँ पर बना रहे हैं, जिसका यहाँ पर कोई काम नहीं है, जस्ट यहाँ पर ये एक प्लेस होल्डर है, काम है इन दोनों का, ठीक है। सो अगर हम चाहें तो इसी लेयर नोड में हम कितने भी चाहे यहाँ पर लेयर ऐड कर सकते हैं। लाइक अगर मैं यहाँ पर वापस से राइट क्लिक करूँ और यहाँ पर ऐड नोड करूँ और यहाँ पर लेयर, तो यहाँ पर जितना भी चाहे हम उतना यहाँ पर लेयर नोड ऐड कर सकते हैं। इसका यहाँ पर शॉर्टकट की है ऑल्ट एल, तो ऑल्ट एल हम जितना करेंगे तो यहाँ पर लेयर ऐड होते हुए जाएगा। तो यहाँ पर तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन हो रहा होगा कि हम जितना भी यहाँ पर लेयर नोड ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर नीचे ही क्यों हो रहा है? वो जस्ट बिकॉज यहाँ पर ये हमारे नोड के ऊपर यहाँ पर ऐड होता हुआ जा रहा है, यानी कि one two three four five six seven, यानी कि ये जो नीचे में जो भी नोड्स ऐड हो रहे हैं वो अपने यहाँ पर सेकेंड नोड के ऊपर ऐड हो रहे हैं, ठीक है। तो अंडू करता हूँ मैं इसे, या फिर मैं इसे डिलीट करता हूँ इन चारों नोड्स को, हमें इतने सारे नहीं चाहिए। एंड वापस से मैं यहाँ आ रहा हूँ और एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आपका यहाँ पर जो नोड्स है वो यहाँ पर नंबर किए हुए हैं वन टू थ्री, और जो कि यहाँ पर ये लेयर नोड है तो यहाँ पर ये एक दूसरे के ऊपर यहाँ पर रहते हैं। तो यहाँ पर पहला नोड हमारा ये हो गया, सेकंड नोड हमारा ये हो गया और थर्ड नोड हमारा ये हो गया। तो यहाँ पर ये जो थर्ड नोड है यहाँ पर ऊपर रहता है, ऊपर, ठीक है। तो मैं इसमें क्विकली यहाँ पर नेम दे रहा हूँ टॉप, ताकि आपको ये समझ में आए, ठीक है। एंड जो सेकंड नोड है यहाँ पर है बॉटम, तो मैं इसे बॉटम दे रहा हूँ। एंड इस सेकंड लेयर में, यानी कि जो कि हमारा नीचे लेयर होगा, उसमें जाकर मैं यहाँ से एक ग्रेडियंट ऐड करूँ वापस, ठीक है, शिफ्ट एच, और यहाँ पर स्काई को अपने वापस से पिंक कर दूं इस तरह से, ठीक है, हो गया। इसे नीचे कर देता हूं मैं थोड़ा सा ताकि इसका इफेक्ट पूरा स्काई में पड़े, ओके। एंड इसे मैं शिफ्ट एच करके बंद कर रहा हूँ अपने इस हाईलाइट्स को, पर हमारा स्काई यहाँ पर गायब हो गया। वाई? वो इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पर जो स्काई पिंक किया है वो अपने नीचे वाले लेयर पर किया है, यानी कि नीचे वाले नोड पर किया है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये नहीं दिख रहा है। आपको इसे अगर देखना है तो आप यहाँ पर शिफ्ट एच करिए तो आप यहाँ पर इसे देख सकते हो टेम्पोररीली, ठीक है। तो मैं इसे वापस से शिफ्ट एच कर रहा हूँ और यहाँ पर ये अभी नहीं दिखेगा क्योंकि ये बॉटम में है एंड इसके ऊपर यहाँ पर एक और लेयर है जैसे कि हमारे फोटोशॉप में होता है। तो अब मैं जाता हूँ अपने टॉप लेयर पर और यहाँ से we know कि हमें क्या करना है, हमें अपने सब्जेक्ट को यहाँ पर आइसोलेट करना है। तो यहाँ पर मैं जाऊँगा और वापस से यहाँ पर H S L qualifier select करूँगा और यहाँ से क्लिक करूँगा यहाँ पर, Shift H and let's undo this. मैं यहाँ पर सब्जेक्ट को नहीं बल्कि यहाँ पर स्काई को सिलेक्ट करता हूँ इस तरह से। स्काई क्योंकि इजी है यहाँ पर सिलेक्ट करना, आसमान हमारा फ्लैट है। और इस तरह से यहाँ पर ये सिलेक्ट हो गया है। यहाँ पर ये जो ग्रे है वो यहाँ पर हाइड होगा, जो यहाँ पर व्हाइट है या फिर लाइट है वो यहाँ पर शो होगा। आपको पता है, मैंने बताया हुआ है पावर विंडोज वाले वीडियो में। And if you want you can make the highlights and shadow soft, ठीक है। इसके यहाँ पर ल्यूमिनेंस यानी कि लाइटिंग को आप यहाँ पर सॉफ्ट कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर ये जो ब्लैक है उसे आप यहाँ पर और क्लीन कर सकते हो इस तरह से। एंड अब यहाँ पर ये सही लग रहा है। और थोड़ा सा मैं इसे ब्लर कर रहा हूँ ताकि हमारा जो इफेक्ट यहाँ पर है वो यहाँ पर अच्छा लगे। ओके, तो हमने यहाँ पर सारे एडजस्टमेंट्स यहाँ पर कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर इसे इन्वर्ट करना है इस मास्क को, क्योंकि हमें क्या सिलेक्ट करना था, सब्जेक्ट, बट हमने क्या किया अभी, स्काई। तो हमें स्काई नहीं चाहिए था, हमें अपना सब्जेक्ट चाहिए था। तो हम इसे यहाँ पर इन्वर्ट करेंगे इस पर क्लिक करके, invert. So now we are selecting our sky. तो अब हम यहाँ से इसे शिफ्ट एच करेंगे तो यहाँ पर हमारा इफेक्ट अब यहाँ पर दिख रहा है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर पहले क्या किया, ये फुटेज अपने एडिट टैब में यहाँ पर ड्रॉप किया, इंपोर्ट किया, जो कि यहाँ पर लॉग था। हमने उसे क्या किया, पहले यहाँ पर रेक 709 यानी कि नॉर्मल वीडियो में यहाँ पर कन्वर्ट किया, जो कि आपको पता है। तो यहाँ पर ये नॉर्मल वीडियो यहाँ पर लग रहा है, जो कि यहाँ पर रेक 709 होता है, जो कि डिजिटली हम यहाँ पर देख पाते हैं। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर एक लेयर मिक्सर नोड ऐड किया एंड उसमें हमने पहले अपने सब्जेक्ट को यहाँ पर मास्क किया, मास्क कर लिया इसे टॉप वाले लेयर में, और नीचे हमने पिंक कलर ऐड किया ताकि हमारे सब्जेक्ट के अलावा जो भी यहाँ पर चीजें हैं वो यहाँ पर पिंक हो जाए, ठीक है। सो अब हमारे पास ये परफेक्ट आइसोलेशन हो रहा है हमारे सब्जेक्ट और यहाँ पर स्काई का। और अब हम चाहें तो यहाँ पर अपने बॉटम वाले लेयर को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर किसी भी कलर में अपने स्काई को चेंज कर सकते हैं और हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट एज इट इज रहेगा, राइट। एंड ये यहाँ पर अमेजिंग तरीके से यहाँ पर काम करेगा। तो इस तरह से हमारा यहाँ पर लेयर मिक्सर नोड काम आता है। और अब यहाँ पर यू कैन सी हम जो यहाँ पर अब नेक्स्ट नोड ऐड करेंगे वो यहाँ पर इन दोनों का मिक्स होगा, ठीक है। सो अब हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन है एडिट करने के लिए, और हम चाहें तो यहाँ पर इसे कॉन्ट्रास्ट या फिर किसी भी तरह का यहाँ पर एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे क्विकली यहाँ पर डिलीट कर रहा हूँ। और अगेन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारा जो लेयर मिक्सर नोड है, जो कि इन दोनों का यहाँ पर मर्ज होता है, वो यहाँ पर अपना इनपुट इस नोड से ले रहा है, जहाँ पर हमारे पास फुल इंफॉर्मेशन था इस तरह से, एंड हमने उसके बाद इस तरह से उस पर एडिट किया। बट पहले वाले केस में क्या था, हम यहाँ पर सीरियली चल रहे थे, ठीक है। तो हमने यहाँ पर पहले क्या किया था, इसे यहाँ पर लाया, उसके बाद अपने स्काई को यहाँ पर पिंक किया एंड उसके ऊपर हमने यहाँ पर आइसोलेशन किया, जो कि यहाँ पर रॉन्ग है, ठीक है। हम यहाँ पर अगर अपने सब्जेक्ट को यहाँ पर आइसोलेट करेंगे और इस पर कुछ यहाँ पर इफेक्ट डालेंगे और वापस से अगर हम उस सेकेंड नोड में जाएं जहां पर हमने उसे पिंक किया था अपने स्काई को, और इसका कलर अगर हम चेंज करना चाहें तो ये चेंज होगा, बट हमारा यहाँ पर वापस से ये सब्जेक्ट अफेक्टेड हो जाएगा, जिससे हमें यहाँ पर वापस जाके अंडू करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर अगेन सिलेक्ट करना पड़ेगा इस तरह से शिफ्ट एच, एंड उसके बाद हमें अभी यहाँ पर रेड अफेक्टेड हो रहा है तो हमें इसे यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सेट करना पड़ेगा ताकि ये वापस से उस कलर में आ जाए, पर यहाँ पर ये कभी परफेक्ट नहीं होगा, मैंने ये पहले भी बोला है, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर कलर्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं, जो यहाँ पर पहले से ही कलर है उस पर हम कलर ऐड करके उसे नॉर्मल करने की कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं, जो कि यहाँ पर गलत वे है कलर ग्रेडिंग का। एंड सही वे क्या है, इस तरह से अपने नोट्स को यहाँ पर यूटिलाइज करने का और यहाँ पर इस तरह का एडिटिंग करने का, ताकि हमारा एडिटिंग यहाँ पर नॉन डिस्ट्रक्टिव रहे, ठीक है। सो लास्टली मैं यहाँ पर एक चीज़ कवर करना चाहूँगा कि यहाँ पर आप देख रहे होगे कि यहाँ पर ये प्लेस होल्डर है, जो कि यहाँ पर कुछ नहीं मैंने बताया हुआ है। हमारा जो मेन रोल है वो यहाँ पर इन दोनों नोड से यहाँ पर होता है। यहाँ पर एक ये प्लेस होल्डर है जो कि यहाँ पर शो करता है कि हाँ ये यहाँ पर ये Layer Mixer Node है। तो अभी आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि यहाँ पर बहुत सारे इनपुट हैं, ठीक है। वो क्यों आए थे, क्योंकि हमने यहाँ पर इस तरह से ऑल्ट एल करके यहाँ पर बहुत सारे नोड्स यहाँ पर ऐड किए थे, और जब आप इसे यहाँ पर डिलीट करते हो तो इसके यहाँ पर इनपुट रह जाते हैं, ठीक है। तो इसे हटाने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से रिमूव वन इनपुट एंड यहाँ से वापस से रिपीट करना है जब तक आपका इनपुट यहाँ पर पूरा हट ना जाए इस तरह से। नाउ इट्स क्लीन और we are good to go. अब हम यहाँ पर एक और नोड ऐड करेंगे और हमें जो भी करना रहेगा, जो भी मान लेते हैं कोई लट ऐड करना है तो हम यहाँ पर कर सकते हैं इस तरह से, जो भी हमें करना रहे हम कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से वापस भी जाकर हम इसे एडजस्ट कर सकते हैं हमारे स्काई के कलर को इस तरह से, ठीक है। So that was all about our layer mixer node.